गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सबों को महात्मा गांधी शिक्षण संस्थान के यूट्यूब चैनल पर। आज हम वर्ग एट्थ के लिए अभिलाषा पाठ्य पुस्तक का पाठ संख्या दो से उसके प्रश्न उत्तर को बताने जा रहे हैं, जिसका नाम है अकबरी लोटा। अकबरी लोटा के प्रश्न संख्या पाँच वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं। आज हम प्रश्न संख्या छः से चलेंगे। अति लघु उत्तरीय प्रश्न है तो पत्नी की कौन सी बात सुनकर झालाल जी का जी बैठ गया? तो पत्नी द्वारा ढाई सौ रुपये की मांग की बात सुनकर झालाल जी का दिल बैठ गया। झालाल को अंग्रेजी के किस कोष का ज्ञान हुआ? अंग्रेज जब उनके लोटे के पानी से भींग गया और अपराधी की पहचान होकर के वह मुंह खुला छोड़ करके उनके तरफ देखने लगा तो झालाल को यह ज्ञान हुआ कि अंग्रेजी भाषा में गालियां ऐसे ही दी जाती है। मेजर डगलस को किस चीज़ का शौक था? तो मेजर डगलस को ऐतिहासिक चीज़ों की खरीदी, खरीद करने का शौक था। अंग्रेज लोटे से इतना प्रभावित क्यों हुआ? झावलाल के मित्र बिलवासी मिश्र द्वारा लोटे की इस तरीके से बखान किया गया, जिस बखान को सुनकर के उसे ऐतिहासिक लोटा लोटा समझकर अंग्रेज लोटे से प्रभावित हुआ। लोटे का असली ग्राहक और कीमत का फैसला कैसे किया गया? लोटे के असली ग्राहक को अंग्रेज को बेवकूफ़ बना करके और उस पर बोली लगा करके उसके कीमत का फैसला किया गया। चलते हैं निबंधात्मक दीर्घोत्तरीय में झावलाल जी के हाथ से छूटकर लोटा कहाँ पहुंचा और कैसे? झावलाल जी अपने छत के मुड़ेर के पास खड़े होकर के लोटा से पानी पीने का प्रयास कर रहे थे। अचानक उनके हाथों में कंपन आया और लोटा उनके हाथ से छूटा। लोटा मकान के मुड़ेर से टकरा करके नीचे गली में जा गिरा और गिर करके एक अंग्रेज आदमी के सर से पांव तक भिंगाते हुए उनके पांव पर जा गिरा और उन्हें जख्म किया। अंग्रेज ने उस लोटे का पाँच, लोटे को पाँच सौ रुपये में क्यों खरीद लिया? बिलवासी मिश्र द्वारा उस लोटे का बखान अकबरी खानदान से ताल्लुकात बता करके अकबर के पुत्र हुमायूं के द्वारा उस लोटे से उजू किए जाने और उसे ऐतिहासिक लोटा बताने के कारण अंग्रेज ने उस लोटे को ऐतिहासिक लोटा समझ करके पाँच सौ रुपये में खरीद लिया। अंग्रेज और पंडित बिलवासी मिश्र के बीच हुई बातचीत को अपने शब्दों में लिखिए। अंग्रेज जब झावलाल के लोटे से पैरों में चोट लग गया और वह उस लोटे के मालिक के पहचान कर लिया। इतने में बिलवासी मिश्र आ जाते हैं और बिलवासी मिश्र बड़ी ही चतुराई से पहले अंग्रेज़ का विश्वास जीतते हैं, अंग्रेज़ के पक्ष में बोलते हैं। उन्हें यह पता नहीं चलने देते कि अपराधी उनका मित्र है और अंग्रेज़ को लगा कि यह आदमी हमारा हमदर्द है और अंग्रेज़ को कहते हैं कि ऐसे आदमी को फ़ौरन पुलिस में कंप्लेन करके अरेस्ट करवा देना चाहिए। इसी तरह से उसने उसका विश्वास जीत करके धीरे धीरे उस लोटे का बखान करने लगा, लोटे का बड़प्पन बताने लगा और लोटे को लोटे को खुद खरीदने के लिए उतारू होकर के अंग्रेज़ को उकसा, उकसाया और अंग्रेज़ ने उस लोटे को बेवकूफ़ी में आकर के पाँच सौ रुपये में खरीद लेता है, जिससे उनके और उनकी दोस्तों की, दोस्त की समस्या चुटकी बजाते हल हो जाती है। थोड़ी सी चतुराई से बात करने पर वह अपने और अपने दोस्त के ऊपर आए मुसीबतों का समाधान कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, अकबरी लोटा पाठ के आधार पर बताइए कि जीवन में आई परेशानियों को हम कैसे दूर कर सकते हैं। तो हम अपने जीवन में आई परेशानियों को साहस, धैर्य और चतुराई को से काम लेने पर दूर कर सकते हैं। हम परेशानियों को देख करके घबराएँ नहीं, उसका हल ढूँढने का भरसक कोशिश करें, अपने दिमाग पर ज़ोर डालें और दिमाग पर ज़ोर डाल करके उसका सटीक हल क्या होगा इस पर विचार करें। और विचार करने पर जब हम ऐसे अपने दिमाग पर ज़ोर डाल करके उनसे उसका हल मांगते हैं तो निश्चित रूप से हमारा दिमाग उसका हल देता है। पाठ में यही बताया गया है कि परिस्थिति विषम होने पर हमें घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उस समस्या का समाधान खोज करके उसका समाधान करना चाहिए, जिसके लिए हमें थोड़ी सी धैर्य और बुद्धि की ज़रूरत होती है। तो आज इस पाठ का प्रश्नोत्तर आपको दे दिए, इसे आप अपने फेयर में बनाएँगे और बना करके उसे याद करने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।